Hello everyone, welcome back to unexploredliterature. इस वीडियो में हम literature and cinema का unit third drama and films complete करेंगे। अगर आपने फर्स्ट और सेकंड यूनिट नहीं देखा है तो पहले वो चेकआउट कर लीजिएगा, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। हमारा फर्स्ट टॉपिक आता है थियोरी ऑफ एडप्टेशन। एडप्टेशन बहुत कॉमन है, हम किसी भी चीज़ का एडप्टेशन कर लेते हैं, लेकिन उसकी अपनी खुद की कुछ प्रॉब्लम्स हैं। जो एडप्टेशन की प्रोसेस होती है उसमें ऑथेंटिसिटी का बहुत ज़्यादा एक प्रॉब्लम आता है कि ये चीज़ जिसका कॉपी बना है वो ऑथेंटिक है या नहीं है। तो इसी कन्फ्यूज़न को दूर करते हुए हमारी एक क्रिटिक है लिंडा, जो कि बताती है कि हमें डिस्कोर्स और जो स्टोरी है उनको देखना चाहिए ताकि हम ऑथेंटिसिटी पता कर सकें हमारे एडप्टेशन की। तो एडप्टेशन के बहुत सारे मीनिंग्स रहते हैं। That simultaneously subsist act of being adapted, the simple action of adapting और the outcome of something having been successfully adapted. तो यही बता रखा है कि जो एडप्टेशन है उसके अलग-अलग मीनिंग है अलग-अलग कॉन्टेक्स्ट में। एक तो होता है कि भाई हमने क्या करा, एक चीज़ को ऐसे कैसे उठा के कॉपी कर लिया, अडेप्ट कर लिया, या फिर एक सिंपल एक्शन ऑफ अडेप्टिंग, या फिर कहें कि something that is successfully adapted, उस चीज़ को हम क्या बोलेंगे, एडेप्शन, कि जिसको हमने अच्छे से एक ओरिजिनल पीस से उठाया और हमने उसका कुछ और निकाल के एक अलग से क्रिएटिव चीज़ हम ले आए, तो दैट इज कॉल्ड एडेप्टेशन। फिर अगली बात उन्होंने बताई है कि जो एलिगेंस है टू द ओरिजिनल, वो भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ होता है कि जो ओरिजिनल चीज़ है उससे आपका वो जो एक अडेप्टेड सोर्स है वो कितना मैच कर रहा है, तो वो चीज़ हमें मेजर करनी होती है। Then is it is erroneous to compare literature and films in the sense of fidelity. तो फिर वो बात कर रहे हैं कि अगर हम ये देखने लग जाएं, जैसे कि हम टेक्स्ट की बात करते हैं कि प्राइड एंड प्रेजुडिस है, जैसे कि, कि वो टेक्स्ट में कैसा है और फिर उसका मूवी बना अगर कोई तो उसमें वो कैसा है, तो हम टेक्स्ट को तो नहीं कर सकते हैं एक्चुअली, क्योंकि वो एक पूरा नॉवल है, उसमें वो थोड़ी ज़्यादा फाइन डिटेल्स देगा, लेकिन मूवी में हमें अपना जो ऑडियंस है उसको मद्देनज़र रखते हुए वो चीज़ें बनानी होती है, थोड़ा एंगेजिंग भी तो लगना चाहिए ना, इसलिए थोड़ा गाने वाने भी डाल देते हैं हमारे बॉलीवुड में बीच में, ताकि जो हमारा एक एवरेज ऑडियंस है वो उस चीज़ को एज अ फिल्म ही देखे, ये नहीं कि भाई क्या हिस्ट्री चल रहा है ये, तो वो चीज़ें हमें ध्यान में रखनी होती है। तो जो लिंडा है वो अपना एक जो उनका बुक है अ थियरी ऑफ एडप्टेशन, उसके अंदर बताती है that it is our culture and adaptation have always been there but they were no taken और accepted as something unique and independent. कि जो एडप्टेशन है ना उसे हमेशा एक कॉपी की तरह लिया जाता है कि भाई इसको ना हमने ऐसा फर्स्ट हैंड कॉपी हो गया ये, या फिर जो भी है, लेकिन उसे कभी भी एक ओरिजिनल या फिर यूनिक इंडिपेंडेंट पीस की तरह कभी भी कंसिडर नहीं किया जाता। उसे हम एक आर्ट नहीं मानते, हम सोचते हैं कि भाई ये तो ऐसा ओरिजिनल को उठा के कॉपी कर दिया है, लेकिन एक्चुअली अगर आप उसमें चेंजेस करके उसको बेटर बना रहे हैं then that should be considered as unique.
लेकिन उस चीज़ को बहुत ज़्यादा इग्नोर किया जाता है। फिर हमारा नेक्स्ट टॉपिक आता है कि जो मकबूल है वो किस तरीके से एक सिनेमेटिक एडेप्टेशन है मैकबेथ का। आई होप आपको मैकबेथ की स्टोरी पता होगी कि कैसे वो एक बहुत ही यू नो शानदार सा एक सोल्जर होता है, लेकिन बाद में जब उसकी बीवी उसे बोलती है कि आप ना राजा बन सकते हैं, कि आप राजा को मार दीजिए, लेकिन उसमें उसकी वाइफ का ही नहीं बल्कि थ्री विचेस का भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है, जो एक भविष्यवाणी कर देती है कि आप ना आने वाले समय के राजा बनने वाले हैं। तो वो राजा को ही अपने घर बुला के ऐसा उसका मर्डर कर देता है और फिर पूरा जो एक ट्रेजेडी चलता है। तो आप एक बार वो भी देख लीजिएगा स्टोरी। तो ये जो हमारी कहानी है मकबूल, ये मुंबई अंडरवर्ल्ड की सेटिंग्स में विशाल भारद्वाज ने 2004 में बनाई है। And it begins with two corrupt policeman जो कि विचेस का रोल प्ले कर रहे हैं मैकबेथ के एडेप्टेशन से। वो प्रोफेसी करते हैं कि जो मकबूल है ना वो पावर में राइज करने वाला है मैकबेथ की तरह, with the help of an astro chart. फिर जो मकबूल है is able to do so by murdering Abbaji. अब जो वहाँ पे डंकन था किंग, यहाँ पे अब्बाजी को ये मार के क्या करने वाले हैं, पावर लेने वाले हैं, जो कि एक क्रिमिनल पेट्रियार्क है या फिर कहें एक फादर लाइक फिगर है मकबूल का। एडिशनली जो अब्बा जी हैं उनकी मिस्ट्रेस निमी कौन है, Lady Macbeth, who is deeply in love with Maqbool, instigate Maqbool to kill Abbaji. अब वो लेडी मैकबेथ का रो, जो रोल है वो प्ले करती है और हेल्प करती है मकबूल की ताकि वो इसको मार सकें। अब जो पुलिसमैन है also predict that Maqbool will remain safe provided the sea does not enter his house, but the custom agents raid the house as a result of smuggling deal. अब क्या होता है कि जो कस्टम एजेंट्स हैं उनका रेड पड़ जाता है सी पोर्ट पर। Instead the agents discover Nimmi lying dead. अब उनको क्या मिलता है कि जो लेडी मैकबेथ का रोल प्ले कर रही है यहाँ पे निम्मी, अब्बाजी की मिस्ट्रेस, उनका डेथ हो रखा है। She is in she has in meanwhile also given birth to a child. The paternity of the child remain uncertain. अब uh, उनका डेथ हो गया है तो अब बच्चे को कौन संभालेगा, दैट इज द क्वेश्चन. या तो मकबूल को संभालना था या फिर अब्बा जी को। जब लोग देखते हैं इस न्यू बॉर्न बेबी को तो जो दो न्यूली वेड कपल होते हैं वो डिसाइड करते हैं, गुड्डू और समीरा, कि ना हम क्या करेंगे, इस बच्चे को पालेंगे। तो जो मकबूल है he drops the idea of taking away his newborn and decided to give up this violence. तो मकबूल अब इस न्यू बॉर्न बेबी को देख के बोलता है कि यार मैं वायलेंस नहीं करूंगा। सब्सिक्वेंटली जो मकबूल है is killed by another gangster named Boti. तो इतने में क्या होता है कि जो अगला कोई और गैंगस्टर होता है वो इसको ही मार देता है, उसका नाम होता है बोटी। तो with Maqbool dying in the final shot the screen gradually turns red. तो इस तरीके से जो पूरा स्क्रीन है वो रेड हो जाता है। Moreover Maqbool resolve to kill Abbaji get further strengthened when he comes to know from the policeman that Abbaji might have killed his own mentor to become the leader of the gang.
तो क्या होता है कि जो उसका एक रिजॉल्व था ना कि भाई हाँ मैं इसको मारूंगा, वो इतना ज़्यादा स्ट्रांग इसलिए हो गया था पहले क्योंकि पुलिसमैन से उसे पता चला था कि जो अब्बा जी हैं उन्होंने भी अपने जो गुरु हैं उनको मार के ही पावर हासिल की थी। तो वो सारी चीज़ है जो उसको रिलेट किया गया मैकबेथ से कि कैसे जो ये मकबूल है वो मैकबेथ की तरह एक ट्रेजिक हीरो बन के रह जाता है एट द एंड। तो आपको वही चीज़ें देखनी होती है कि जो ट्रू स्टोरी है उससे क्या क्या रेफरेंस लिए गए हैं, किस तरीके से उनको प्रेजेंट किया गया है, जो प्रॉप्स और जो सेटिंग है क्या वो उस सीन को जस्टिफाई कर रहे हैं। तो उन सारे रेफरेंसेस को लेके आपको फिर जज करना होता है कि क्या ये एडेप्टेशन एक ऑथेंटिक है या नहीं। जो विशाल भारद्वाज है उन्होंने सेटिंग तो चेंज करा ही ऑफ कोर्स, क्योंकि मैकबेथ की स्टोरी स्कॉटलैंड ऑफ सिक्सटीन सेंचुरी से थी और इन्होंने प्रेजेंट डे जो मुंबई अंडरवर्ल्ड है उनका स्टोरी दिखाया है और लोकल फ्लेवर ऐड करके, मतलब जो मुंबई या हिंदी है उसको उन्होंने ऐड किया है, उर्दू वाली चीज़ें हैं जो उन्होंने रॉयल्टी दिखाने के लिए ऐड की हैं। तो उन्होंने जो हमारा लोकल फ्लेवर है ना उसको ऐड किया ताकि हमारे यहाँ का जो ऑडियंस है उस चीज़ को रिलेट कर सके और पूरी जो स्टोरी है उसके रेफरेंस में पूरा उसका एंगेजमेंट बना रहे। तो वो चीज़ें हमें देखनी होती हैं कि लोकल फ्लेवर ऐड हुआ या नहीं हुआ। तो जो फिल्म है वो पोर्ट्रे करती है men from this Bombay underworld and places them in a Muslim world of Maqbool. तो मुस्लिम वर्ल्ड था जो मकबूल का, उसमें उन्होंने प्लेस किया उस चीज़ को और जस्टिफाई करा है पूरे सीन को मैकबेथ का रेफरेंस लेते हुए। तो आई होप आपको ये जो पूरा स्टोरी है वो समझ आया होगा। फिर भी कोई क्वेश्चन है तो वो आप मेरे से पूछ सकते हैं कमेंट्स में, या फिर ईमेल कर सकते हैं, इंस्टा पे कनेक्ट कर सकते हैं, wherever you want. Then is don't forget to subscribe the channel, like the video and share it with your friends. And please I am repeating again and again कि आप सब्सक्राइब नहीं करते हैं तो प्लीज़ ऑल्सो डू दैट, क्योंकि सिर्फ पाँच परसेंट व्यूअर्स ऐसे हैं जो कि सब्सक्राइब करके देखते हैं। तो यार आपका सिर्फ एक सेकेंड जा रहा है, please subscribe the channel and also hit the bell icon ताकि आपको सारे नोटिफिकेशंस मिलते रहे टाइम टू टाइम, आपको सर्च ना करना पड़े, जो भी नया वीडियो अपलोड होता है आपको तुरंत पता लग जाए। So all right, so I will meet you in the next video. Till then take care.